हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम REKIB AFREDI है, मेरे चैनल में आप लोगों को फिर से एक बार स्वागत है। तो दोस्तों आसाम की कार्बी आंगलोंग डिस्ट्रिक्ट में कुछ पोस्ट आया है, जिसमें दोस्तों फॉरेस्ट रेंजर, माली, Peon इस टाइप का बहुत सारी पोस्ट देखने को मिलेगा। अगर आप इस पोस्ट में अप्लाई करना चाहते हो तो कर सकते हो, क्योंकि इसमें जो क्वालिफिकेशन सही है 10 pass, 12 pass and graduation वाला कैंडिडेट इन पोस्टों के लिए अप्लाई कर सकता है, ठीक है। तो इस पोस्ट के बारे में हम भी सब कुछ डिटेल में जानने की कोशिश करेंगे। उससे पहले अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल को पहली बार विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को भी प्रेस कर लेना, क्योंकि जब भी इसी टाइप की इन्फॉर्मेशन तब तक पहुंचाया जाएगा तो आप लोग को नोटिफिकेशन तभी मिल पाएगा अगर आप बेल आइकन को प्रेस करके रखोगे। तो दोस्तों अभी हम आ चुके हैं India fast job alert dot com, ये एक जॉब न्यूज़ WEBSITE है। यहाँ पे तमाम जॉब की जानकारी मिल जाएगा, उसी के साथ अप्लाई लिंक एंड एडवर्टाइजमेंट भी यहाँ पे आप लोगों को डाउनलोड मिल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे हम करते हैं क्लिक, क्लिक करते हैं दोस्तों ये जो पोस्ट है ये ओपन होने लगेगा। तो यहाँ पे मैं डायरेक्ट दिखा रहा हूँ आप लोगों को, ये पोस्ट ओपन हो चुका है। यहाँ पे आप देख सकते हो दोस्तों, थोड़ा नीचे स्क्रॉल करेंगे, इसका जो ऑर्गेनाइजेशन नेम है कार्बी आंगलोंग ऑटोनॉमस काउंसिल की तरफ से भर्ती आया है दोस्तों। इस पोस्ट के लिए अप्लाई का जो लास्ट डेट है 31 जुलाई 2021 है। यहाँ पे टोटल पोस्ट देखने को मिलेगा 28 टोटल वैकेंसीज देखने को मिलेगा, जिसका जो जॉब लोकेशन होगा कार्बी आंगलोंग का जो west Karbi Anglong and Karbi Anglong and west Karbi Anglong में जॉब लोकेशन होगा, ठीक है। ये एक स्टेट गवर्नमेंट जॉब है। तो बात करें यहाँ पे कई सारी ऐसा डिपार्टमेंट है जो यहाँ पे आप लोग को पोस्ट देखने को मिल जाएगा। तो मैं आप लोग को सभी डिपार्टमेंट में कितना पोस्ट देखने को मिलेगा, उसी के साथ कितना पोस्ट है, कितना क्वालिफिकेशन सही है, कितना सैलरी होगा, सब कुछ बताने वाला हूँ, ठीक है। वीडियो को एंड तक देखना, ठीक है। तो यहाँ पे हम बात करते हैं दोस्तों, पहला जो पोस्ट है अंडर सेक्रेटरी का पोस्ट है, टोटल एक ही पोस्ट देखने को मिलेगा। क्वालिफिकेशन सही है ग्रेजुएशन डिग्री, कोई भी स्ट्रीम से, आर्ट्स साइंस कॉमर्स किसी भी स्ट्रीम से आपका, आपका अगर ग्रेजुएशन कंप्लीट हो गया तो आप अप्लाई कर सकते हो। यहाँ पे जो सैलरी होगा 30,000 से लेके 1,10,000 तक आपका सैलरी होने वाला है। आपका जो पे स्केल होगा thirteen thousand one hundred three hundred आपका ग्रेड पे होने वाला है, ठीक है। तो दोस्तों एक बात और बोलना चाहूँगा, इन पोस्टों के लिए सभी अप्लाई नहीं कर सकते, इसमें जो कार्बी आंगलोंग वाला कैंडिडेट है तो वही इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकता है, ठीक है। बात करें दोस्तों नेक्स्ट जो पोस्ट है असिस्टेंट रेवेन्यू ऑफिसर का पोस्ट है, जिसमें एक ही पोस्ट देखने को मिलेगा। इसमें क्वालिफिकेशन सही है bachelor degree arts science commerce किसी भी स्ट्रीम से अगर आपने ग्रेजुएशन कंप्लीट कर लिया है तो आप इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हो। यहाँ पे जो सैलरी मिलेगा 22,000 से लेके 87,000 तक आपका सैलरी होने वाला है। इसका जो ग्रेड पे होगा 10,900 तक आपका ग्रेड पे मिल जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट जो पोस्ट है दोस्तों ई स्टेट ऑफिसर का पोस्ट है, इसमें टोटल एक ही पोस्ट देखने को मिलेगा। इसमें भी qualification graduation degree arts science commerce किसी भी स्ट्रीम का कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। जो पे स्केल होगा, सैलरी होगा 22,000 से लेके 87,000 तक सैलरी होने वाला है। इसका जो ग्रेड पे होगा 9,700 आपका ग्रेड पे देने वाला है, ठीक है। नेक्स्ट जो पोस्ट है दोस्तों लेसन ऑफिसर का पोस्ट है, इसमें टोटल एक ही पोस्ट देखने को मिलेगा। क्वालिफिकेशन सही है, बैचलर डिग्री होना चाहिए आपको। आ, जो सैलरी होगा 22,000 से लेके 87,000 तक सैलरी होने वाला है। जो पे स्केल होगा 10,900 आपका पे स्केल होगा, मतलब ग्रेड पे होगा, ठीक है।
उसके बाद दोस्तों नेक्स्ट जो पोस्ट है जूनियर इंजीनियर सिविल का पोस्ट है, इसमें एक पोस्ट देखने को मिलेगा। थ्री टोटल इसमें दोस्तों जो जो आपका क्वालिफिकेशन चाहिए three years diploma civil engineering में आपका डिप्लोमा होना चाहिए, तभी अप्लाई कर सकते हो। यहाँ पे दोस्तों जो सैलरी होने सैलरी होने वाला है फोर्टीन थाउजेंड से लेकर फोर्टी नाइन थाउजेंड तक आपका सैलरी होने वाला है। ग्रेड पे होगा eight thousand seven hundred rupees, ठीक है। बहुत सारे कैंडिडेट अभी ये सोच रहा है कि टेन पास का कोई तो जॉब ही नहीं है, तो दोस्तों नीचे आप लोगों को देखने को मिल जाएगा, ठीक है। वीडियो थोड़ा वेट करके आप देखते रहिएगा। नेक्स्ट जो पोस्ट है दोस्तों जूनियर इंजीनियर इलेक्ट्रिकल का पोस्ट है, इसमें टू पोस्ट है टोटल। एजुकेशन क्वालिफिकेशन जो है जो चाहिए थ्री ईयर्स डिप्लोमा होना चाहिए इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में, ठीक है। इसमें तो सैलरी होगा फोर्टीन थाउजेंड से लेकर फोर्टी नाइन थाउजेंड तक आपका सैलरी होने वाला है। ग्रेड पे होगा एट थाउजेंड सेवन हंड्रेड rupees, ठीक है। नेक्स्ट जो पोस्ट है दोस्तों फॉरेस्ट रेंजर का पोस्ट है, टोटल थ्री पोस्ट देखने को मिलेगा। जो इसमें क्वालिफिकेशन चाहिए BSc engineering any recognise university से। उसी के साथ दोस्तों अगर आपका इस टाइप का सब्जेक्ट है जैसे बोटानी, जियोलॉजी, एग्रीकल्चर, हॉर्टिकल्चर, इस टाइप का अगर आपका क्वालिफिकेशन है तो आप इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हो। यहाँ पे दोस्तों जो पे स्केल होगा ट्वेंटी टू थाउजेंड से लेकर एट्टी सेवन थाउजेंड तक आपका सैलरी होने वाला है। ग्रेड पे होगा ten thousand three hundred rupees. Next जो पोस्ट है दोस्तों जूनियर एडमिनिस्ट्रेटिव असिस्टेंट का पोस्ट है, इसमें सिक्स पोस्ट देखने को मिलेगा। क्वालिफिकेशन जो सही है bachelor degree arts science commerce किसी भी स्ट्रीम से अगर आपने ग्रेजुएशन कंप्लीट कर लिया है तो आप अप्लाई कर सकते हो। उसी के साथ वन ईयर का कंप्यूटर डिप्लोमा भी आपके पास होना चाहिए, तभी आप इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हो। यहाँ पर दोस्तों सैलरी मिलेगा फोर्टीन थाउजेंड से लेकर फोर्टी नाइन थाउजेंड तक आपका सैलरी होने वाला है। ग्रेड पे होगा एट थाउजेंड नाइन हंड्रेड rupees, ठीक है। नेक्स्ट जो पोस्ट है दोस्तों डाटा एंट्री ऑपरेटर का पोस्ट है। इस तरह दोस्तों फाइनेंस डिपार्टमेंट में आपको भेजा जाएगा। इसमें दोस्तों पोस्ट मिलेगा टू पोस्ट देखने को मिलेगा, जिसमें एजुकेशन क्वालिफिकेशन बैचलर डिग्री होना चाहिए कोई भी स्ट्रीम से आर्ट्स एंड कॉमर्स, लेकिन उसी के साथ आपका जो है कंप्यूटर डिप्लोमा होना चाहिए जिसमें वन ईयर का एक्सपीरियंस होना चाहिए, ठीक है। कंप्यूटर डिप्लोमा मतलब वन ईयर का कोर्स आपको क्या होना चाहिए, ठीक है। इसमें जो सैलरी मिलेगा फोर्टीन थाउजेंड से लेकर फोर्टी नाइन थाउजेंड तक आपका सैलरी मिलने वाला है। इसमें जो गेट पे मिलेगा एट थाउजेंड सेवन हंड्रेड rupees आपको गेट में मिलने वाला है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों नेक्स्ट जो पोस्ट है, I am sorry, next जो पोस्ट है दोस्तों सेक्शनल असिस्टेंट का पोस्ट है। टोटल इसमें एक ही पोस्ट देखने को मिलेगा। नेक्स्ट जो पोस्ट है दोस्तों सेक्शनल असिस्टेंट का पोस्ट है, जिसमें एक ही पोस्ट देखने को मिलेगा, जिसमें क्वालिफिकेशन जो सही है ट्वेल्थ पास होना चाहिए। अगर आप एक ट्वेल्थ पास कैंडिडेट हो तो अप्लाई कर सकते हो। उसी के साथ आपका जो है कंप्यूटर का डिप्लोमा भी होना चाहिए। इसमें जो कंप्यूटर का कोर्स है वो सिक्स मंथ का भी है, तब भी आप हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे जो सैलरी मिलेगा फोर्टीन थाउजेंड से लेकर फोर्टी नाइन थाउजेंड तक सैलरी मिलेगा। ग्रेड पे होगा six thousand two hundred rupees grade pay आपको दिया जाएगा, ठीक है। बात करें दोस्तों नेक्स्ट पोस्ट की, यहाँ पे आप देख सकते हो दोस्तों principal Karbi Anglong traditional music and culture research institute Diphu. तो इसमें पोस्ट है जिसमें एक ही पोस्ट देखने को मिलेगा। बात करें दोस्तों एजुकेशन क्वालिफिकेशंस की, यहाँ पे बताया जा रहा है कि bachelor degree in anthropology with minimum two year experience चाहिए। कल्चरल एक्टिविटीज़ में आप लोग को टू ईयर एक्सपीरियंस होना चाहिए, ठीक है। इसमें जो सैलरी होगा फोर्टीन थाउजेंड से लेकर फोर्टी नाइन थाउजेंड सैलरी होगा, ग्रेड पे होगा एट थाउजेंड सेवन हंड्रेड rupees, ठीक है। नेक्स्ट जो पोस्ट है दोस्तों जनरेटर ऑपरेटर का पोस्ट है, ठीक है। इसमें जो है टू पोस्ट देखने को मिलेगा। एजुकेशन क्वालिफिकेशन जो है वहाँ I T I होना चाहिए ठीक है। आईटी आप लोग को इलेक्ट्रिकल और matric with experience in electrical works, माने इलेक्ट्रिकल आपका वर्क होना चाहिए, मतलब एक्सपीरियंस भी आपका होना चाहिए, तभी आप इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर, कर सकते हो, ठीक है। तो बात करें यहाँ पे सैलरी की, ट्वेल्व थाउजेंड से लेकर thirty seven thousand five hundred तक आपका सैलरी मिलेगा। ग्रेड पे जो है three hundred nine hundred nine thousand rupees आपको, नाइन हंड्रेड रुपीज़ आपको सैलरी होने वाला है। नेक्स्ट जो पोस्ट है दोस्तों माली का पोस्ट है, जिसमें टू पोस्ट देखने को मिलेगा, जिसमें दोस्तों अगर आप टेन पास कैंडिडेट हो तो आप भी इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हो। सैलरी जो मिलेगा ट्वेल्व थाउजेंड ट्वेल्व थाउजेंड से लेके thirty seven thousand five hundred तक आपका सैलरी होने वाला है। ग्रेड पे मिलेगा थ्री थाउजेंड नाइन हंड्रेड रुपीज़, ठीक है। नेक्स्ट जो पोस्ट है दोस्तों ऑफिस Peon का पोस्ट है, जिसमें फोर पोस्ट देखने को मिलेगा। इसमें भी क्वालिफिकेशन जो सही है टेन पास होना चाहिए, ठीक है। उसके साथ इसमें जो पे स्केल होगा इसमें ट्वेल्व थाउजेंड से लेकर thirty seven thousand five hundred तक आपका सैलरी होने वाला है। ग्रेड पे होगा three thousand nine hundred rupees, ठीक है। तो बात करें दोस्तों इन सभी पोस्टों के लिए जो एज लिमिट मांगा जा रहा है दोस्तों, अगर आपका एज लिमिट ट्वेंटी वन ईयर्स से लेकर थर्टी एट ईयर्स के बीच तक अगर आपका एज है, अगर आप एक जनरल कैंडिडेट हो तो आप अप्लाई कर सकते हो। मान लीजिए आप एक एस टी या एस सी कैंडिडेट हो तो आप फाइव ईयर्स का छूट मिल जाएगा गवर्नमेंट रूल के हिसाब से, जैसे कि थर्टी एट ईयर्स के साथ फाइव ईयर्स प्लस हो जाएगा, ठीक है। अगर आप एक ओबीसी कैंडिडेट हो तो आपको थ्री ईयर्स प्लस हो जाएगा थर्टी एट के साथ, ठीक है। तो यहाँ पे कैलकुलेशन कर लेना, ठीक है। बात यहाँ पे जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, मतलब यहाँ पे कौन अप्लाई कर सकते हैं, यहाँ पे बताया जा रहा है दोस्तों candidate must be permanent residents of Karbi Anglong Autonomous Council areas which include Karbi Anglong and West Karbi Anglong districts. मतलब दोस्तों जो कार्बी आंगलोंग का West Karbi Anglong and Karbi Anglong district का जो कैंडिडेट है वही सिर्फ इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हो, उसके अलावा कोई भी इस पोस्ट के लिए अप्लाई नहीं कर सकते हो, ठीक है। यहाँ पे दोस्तों अगर आप अप्लाई करोगे यहाँ पे परमानेंट रेसिडेंशियल होना चाहिए कार्बी आंगलोंग का, ठीक है, तभी आप अप्लाई कर सकते हो। यहाँ पे दोस्तों अप्लाई प्रोसीड्यूर यहाँ पे लिखा हुआ है, जैसे कि आप यहाँ पे इस पोस्ट के लिए ऑफलाइन करना होगा। तो यहाँ पे जैसे कि आप अगर आप जनरल कैंडिडेट हो तो आप लोगों को ट्वेंटी रुपीज़ आपको पे करना होगा, पे मतलब आपको आ, आ, वो भेजना होगा। अगर आप जनरल कैंडिडेट मतलब S T S C candidate हो तो आप लोग को टेन रुपीज़ भेजना होगा, ठीक है। बात करें दोस्तों यहाँ पे उसी के साथ जो है एडवर्टाइजमेंट, सबसे पहले आपका जो है एक स्टैंडर्ड फॉर्म डाउनलोड करना होगा। आपको स्टैंडर्ड फॉर्म को अच्छी तरह से फिल करना होगा, जो कि वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वहाँ से क्लिक करके आप स्टैंडर्ड फॉर्म को डाउनलोड कर लेना। डाउनलोड करने का उसको फिल कर लेना। फिल करने के बाद वहाँ पे दोस्तों आप लोग को क्या करना है, जो भी आपका डॉक्यूमेंट्स है, एजुकेशन क्वालिफिकेशंस के डॉक्यूमेंट्स हो गया, एज प्रूफ की हो गया, एज प्रूफ में आप जो पैन कार्ड या आधार कार्ड ये सब यूज़ कर सकते हो, वो सब देना होगा। उसके बाद कास्ट सर्टिफिकेट, अगर आप एस टी एस सी हो तो या ओ बी सी हो, आपका कास्ट सर्टिफिकेट आपको देना होगा। उसके बाद दोस्तों जो एम्प्लॉयमेंट ऑफिस का जो एक्सचेंज का सर्टिफिकेट है वो भी आपको साथ में भेजना होगा, ठीक है। उसी के साथ डॉक्यूमेंट्स जो भी आपका एजुकेशन क्वालिफिकेशन का जो भी डॉक्यूमेंट्स है वो भी अंडर भेजना होगा, ठीक है। उसी के साथ आपका जो है यहाँ पे आप बात करें दोस्तों।
जो जनरल कैंडिडेट होगा वो लोग ट्वेंटी रुपीज़ का वो पे करेगा और जो O B C and S T S C S S T and S C candidate ten rupees भेज देगा, ठीक है। यहाँ पे बात करें दोस्तों, यहाँ पे पोस्ट जो मिलेगा आप यहाँ पे देख सकते हो, जो भी पोस्ट में अप्लाई करना चाहते हो उसमें आप दे सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे अप्लाई का जो स्टार्टिंग है वो 12 जुलाई 2021 से एक्सेप्ट करेगा और लास्ट डेट जो है 31 जुलाई 2021 से पहले आपको भेजना होगा, ठीक है। तो क्योंकि अपना खुद का डिस्ट्रिक्ट है तो आप खुद ही जाके दे के आ सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे बात करें दोस्तों, एडवर्टाइजमेंट का लिंक ये है और ऑफिशियली जो मतलब एप्लीकेशन Standard From जो है आपको डाउनलोड करना है, यहाँ पे क्लिक करके आप डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है। तो दोस्तों अगर आप लोग को अप्लाई करते हुए कोई भी दिक्कत होता है तो मुझे कमेंट करके बताना, मैं कोशिश करूँगा हेल्प करने की। अगर आप लोगों को मेरा वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करना। वीडियो देखने के लिए thank you, जय हिंद।